मधुबन के बाबा मुरली वाले आपका क्या कहना आपका क्या कहना ओम शान्ती आज 15 जून 2022 के सकार मधूर महवा के हैं आज मीठे मीठे बाप दादा बोले मीठे बच्चे यह तुम सबकी वानप्रस्थ अवस्था है वापिस घर जाना है इसलिए बाप और घर को याद करो पावन बनो सब खाते खलास करो बाबा ने कहा मीठे बच्चे यह तुम सबकी वानप्रस्थ अवस्था है वापिस घर जाना है इसलिए बाप और घर को याद करो पावन बनो और सब खाते खलास करो आज बावा ने प्रश्न पूछा कि बाप ही बच्चों को कौन सा धीरज देते हैं और उत्तर में बावा ने कहा कि बच्चे अभी इस रुद्र ज्यान यग्य में अनेक प्रकार के विग्न पढ़ते हैं परंतु धीरज धरो जब तुम्हारा प्रभाव निकलेगा धेर के धेर आने लगेंगे फिर सब तुम्हारे आगे माथा जुकाएंगे बादेलियों के बंधन खलास हो जाएंगे जितना तुम बाप को याद करेंगे बंधन तूटते जाएंगे तुम विकर्मा जीत बनते जाएंगे मुली का गीत है भोले नाथ से निराला और कोई नहीं ओम शांती भोलानाथ सदैव शिव को ही कहते हैं शिव शंकर का भेद तो अच्छी तरे से समझा ही है शिव तो उचे ते उच मूल वतन में रहते हैं शंकर तो है सुक्ष्म वतन वासी उनको भगवान कैसे कह सकते हैं उच ते उच रहने वाला है एक बाप फिर दूसरे तपके में हैं तीन देवताएं वह है बाप उच ते उच निराकार शंकर तो आकारी है शिव है भोलानाथ ग्यान का सागर शंकर को ग्यान का सागर कह नहीं सकते तुम बच्चे जानते हो शिव बाबा भोलानाथा कर हमारी जूली भरते हैं आधी मध्य अंद का राज बता रहे हैं रचता और रचना का राज बहुत सिंपल है बड़े बड़े रिशिमुनी आधी भी इन सहज बातों को जान नहीं सकते जब वह रजोगुणी ही नहीं जानते थे तो तमोगुणी फिर कैसे जानेंगे तो अभी तुम बच्चे बाब के समुख बैठे हो बाब अमर कथा सुना रही है यह तो बच्चों को निश्चे है बरोबर हमारा बाबा शिब बाबा सच्ची सच्ची अमर कथा सुना रही है इसमें कोई संशे नहीं होना चाहिए कोई भी मनुश्य हमको यह नहीं सुना रही भोलानाथ है शिव बाबा कहते हैं मुझे अपना शरीर नहीं है मैं हूँ निराकार पूजा भी मुझे निराकार की ही करते हैं शिव जनती भी मनाते हैं अब बाप तो जनम मरन रहीत है वह है भोलानाथ जरूर आकर सभी की जोली भरेगा कैसे भरेगा यह तुम बच्चे ही स ग्यान देते हैं गीता तो वही एक ही है परन्तु संस्कृत श्लोक तो है नहीं भोली माताएं संस्कृत आदि से क्या जाने उनों के लिए ही भोलानात बाबा आते हैं यह मताएं तो विचारी पढ़ा रहा है बच्चों को, बिल्कुल भी कुछ नहीं पढ़े थे, उन्हों पर पहले-पहले कलश रखते हैं पढ़ाई का, यू तो भक्तियां, सिताएं सब हैं, राम आए हैं रावन से, लंका, रावन की लंका से मुक्त करने, अठात दुख से मुक्त करने, फिर तो में किसी को मुक्ती मिल नहीं सकती, सब को तमो पढ़ान बनना ही है, मुक्खे जो फाउंडेशन है, वह जल जाता है, वह धरम ही प्राय लोग हो जाता है, बाकी कुछ प्राय चित्र आदी जाकर रहते हैं, लक्ष्मी नरायन का चित्र भी गुम हो जाए, तो यादगर कैसे मिलेगा, बरोबर जानते हैं कि देवी देवताएं राजिक करते थे, उन्हों के चित्र भी अभी तक है, बच्चों को इस पर समझाना है, तुम जानते हो, लक्ष्मी नरायन बच्पन से प्रिंस प्रिंसे राधे कृष्ण थे, फिर महराजा महरानी बने है, वह है ही श्री कृष्ण तो है ही बैकुंट का प्रिंस, वह है तो गीता सुना न सके, भूल भी कितनी भारी कर दी है, कृष्ण को भगवान कहा नहीं जा सकता, वह है तो मनुष्य है, देवी देवताएं धरम का है, वास्त में देवताएं, ब्रम्हा, विष्णु, शंकर्त, वतनवासी नहीं कह सकते, ब्रम्हा देवताएं नमा, विष्णु देवताएं नमा कह देते हैं न, वह है देवी देवताएं धरम, श्री लक्ष्मी देवी, श्री नारायन देवताब, मनुष्य को ही 84 जन्म लेने पड़ते हैं, अभी तुम बच्चे जानते हो, असल में हम देवताएं धरम के थे, वह धरम बहुत सुख देने वाला है, किया कोई कहना सके कि वहां हम क्यों नहीं, यह तो जानते हो न, कि वहां एक ही आदिसनातन देवी देवताएं धरम था, फिर बाकी और धरम नमबर वाराते हैं, यह तुम बच्चे समझा सकते हो, यह अनादी बना बनाया खेल है, उसमें फिर सत्योग होगा, भारत में ही होना है, क्योंकि भारत ही अविनाशी खंड है, इसका विनाश नहीं होता है, यह भी समझाना पड़ता है, बाप का जन्म भी यहां होता है, उनका है दिवे जन्म, जो मनुश्यों से दृश्यन नहीं है, बाप पाए हैं निकालने, अभी तुम सिर्फ बाप और घर को याद करो, फिर तुम राजधानी में आ जाएंगे, यह तो आसुरी रजिस्थान है, बाप ले जाते हैं दैवी रजिस्थान में, और कोई तकलीफ नहीं देते, सिर्फ बाप और वर्षे को याद करना है, यह है बांधेलियां भी घर बैट सुनती हैं, छुटी नहीं मिलती है, हाँ, घर बैटे सिर्फ पवित्र रहने की कोशिश करो, बोलो हमको स्वपनमी डारेक्शन मिलते हैं, पवित्र बनो, अभी मौत सामने खड़ा है, तुम अभी वानप्रस अवस्था में हो, वानप्रस में का ख्याल थोड़ी होता है, अभी बाप सारी दुनिया के लिए कहते हैं, कि सभी की वानप्रस अवस्था है, सभी को वापिस जाना है, तो घर को याद करना है, फिर आना भी भारत में है, मुख तो घर की तरफ ही होगा ना, बच्चों को और कोई तकलीफ नहीं दी जाती है बड़ा सहज है, घर में बैट बल भोजन बनाओ, शिप बाबा की याद में, घर में भोजन बनाते हो तो पती याद रहता है ना, बाप कहते हैं यह तो पतियों का पती है, उनको याद करो जिससे 21 जन्मों के लिए वर्षा मिलता है, अच्छा कोई को छुटी नहीं मिलती ह वहां भी रह बाप और वर्ष्टे को याद करो, अपना तो तुम छुटकारा कर लो, बाप से पूरा वर्षा ले सकते हो, धीरे धीरे तो छुटकारा मिलना ही है, हाँ, रुद्र ग्यान यग्यमें विग्न भी जरूर पढ़ने है, आखरीन जब तुम्हारा प्रभाव नि को एक ही बात समझाओ, कि बाप का फर्मान है, मुझे याद करो, वर्षा लो, कृष्ण को तो नहीं हो सकता, बाप को ही याद करना है, बाप का ही परीचे देना है, जो सब जान जाएं कि हमारा बाबा शिप बाबा है, वह भी अभी याद अच्छी रह सकती है, थोड़े सम दो वर्ष तक भी चलती है, इसमें भी उपाई यही है, कि बाबा को याद करते करते बंधन चूट जाएंगे, इसलिए हर बात में धीरज चाहिए, बाप कहते हैं, जितना तुम याद करेंगे, उतना विकरम विनाश होंगे, बुध्धी चूटती जाएगी, यह विकर्मो जीत याद से ही बना जाता है, सभी खाते खलास हो जाएंगे, फिर सुख का खाता शुरू होगा, विपारियों के लिए तो बहुत सहज है, समझते हैं कि पुराना खाता खलास कर फिर नया शुरू करना है, याद करते रहेंगे तो जमा होता जाएगा, याद नहीं करेंगे तो जमा कैसे होगा यह भी व्यपार है ना बाप तो कोई तकलीफ नहीं देते हैं धक्का आदी कुछ भी खाने का नहीं है वो तो जन्म जन्वांतर खाते ही आए हैं अभी सत्य बाप कितना अच्छी रिती समझाते हैं गौड ही सत्य बतलाते हैं बाकी तो सब है छूट कोंट्रास देखो बाबा क्या समझाते हैं और मनुष्य क्या समझाते हैं यह है ज्रामा फिर भी ऐसे ही होगा अभी तुम जानते हो कि हम सद्गती को पाते हैं श्रीमत पर चलने से नहीं तो इतना उंच पद नहीं मिलेगा तुम निमित बनते हो स्वर्ग में जाने वहां कोई विकरम होता नहीं यहां विकरम होता है तो सदा भी भोगनी पड़ती है जो श्रीमत पर नहीं चलते उनको भी क्या कहा जाए नास्तिक भल जानते हैं बाबा आस्तिक बनाते हैं परंतु फिर भी अगर उनकी मत पर ना चले तो नास्तिक ठहरे ना जानते भी हैं कि शिप बाबा की श्रीमत पर ही चलना है परंतु जानते हुए भी ना चले तो उनको क्या कहेंगे श्रीमत है श्रेष्ट बनने की सबसे उंच ते उंच वैस्त गुरु है बाप बैठ बच्चों को सम्मुख समझाते हैं कल्प कल्प समझाया था बाकि शास्त्र तो सब भक्ति मार्ग के हैं अनेक धेर के धेर शास्त्र हैं शास्त्रों की भी बहुत इज़त रखते हैं जैसे शास्त्रों को परिक्रमा देते हैं वैसे चित्रों को भी परिक्रमा दिलाते हैं अब बाबा कहते हैं इन सभी को भूल जाओ एक दम बिंदू बन जाओ बिंदी लगा दो और कोई बाते सुनो ही नहीं Here no evil, see no evil, talk no evil एक बाब के सिवाए दूसरे कोई की बात मत सुनो अशरीरी बन जाओ और सब कुछ फूल जाओ तुम आतमाई शरीर के साथ सुनती हो बाब आकर ब्रह्मा द्वारा समझाते हैं बच्चों को सद्गती का मार्ग बतलाते हैं भल पहले भी कि परन्तु मुक्ती जीवन मुक्ती कोई चक्र नहीं सकते कल्प की आयू ही लंबी कर दी है जिनकी तकदीर में होगा तो सुनेगा तकदीर में नहीं है तो आना सके यहां भी तकदीर की बात है बाब समझाते कि कितना सहज है कोई कहते हैं हमारा मुक नहीं खुलता अरे इतनी सहज बात है बाप और वर्सी को याद करो उनको ही संस्कृत में कहते हैं मन मना भव शिप बाबा है सभी आतमाओं का बाप कृष्ण को बाप नहीं कह सकते ब्रमा भी बाप है सारी प्रजा का आतमाओं का बाप बड़ा या प्रजा का बाप बड़ा बड़े बाबा को याद करने से प्रालब्द स्वर्ग का वर्षा मिलेगा आगे तुम्हारे पास बहुत आएंगे जाएंगे कहां, आते रहेंगे यहां बहुत लोग जाते हैं तो एक दो को देख बहुत खुस पढ़ते हैं तुम्हारे में भी व्रुद्धी को पाते रहेंगे विग्न कितने भी आए उन खिटपिट से पासो कर अपनी राजधानी तो स्थापन करनी ही है राम राज्य श्थापन कर रहे हैं राम राज्य है नई दुनिया तुम जानते हो हम अपनी तनमन धन से भारत को स्वर्ग बना रहे हैं, श्रीमत पर, कोई से पहले तुम यह पूछो कि परमपिता पर्मात्मा से तुम्हारा क्या संबंध है? परजापिता ब्रम्हा से क्या संबंध है? यह है बेहद का पाप और फिर है बिराधरियां एक से ही निकली हुई है ना परमपिता प्रमात्माने प्रजापिता ब्रह्माद्वारा स्रुष्टी रची है अर्थात पतित से पावन बनाया है दुनिया कुछ भी नहीं जानती हमसो पूजे हमसो पुजारी गाते हैं परंतु वफर भगवान के लिए कह देते हैं अगर भगवान ही पुजारी बने तो फिर कौन पूजे बनावे यह पूछना चाहिए बच्चो को हमसो का अर्च समझाया है हमसो शूद्र थे अब हमसो देवता बन रहे हैं चक्र को तो याद कर सकते हो ना गया भी जाता है फादर शोज सन फिर सन शोज फादर अच्छा मीथे मीथे सिखिलदे बच्चो प्रती मातपिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौनिग रूँभानी बाप की रूँभानी बच्चो को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा जी को दिलवा जान सिकवा प्रेम से नमस्ते ओम शांती प्यारे बाबा मेरे बाबा मीठे बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा धारणा के लिए मुख्य सार है पहला पुराने सब खाते खलास कर सुख का खाता शुरू करना है याद में रह विकर्मों के बंधन काटने हैं थीरज धरना है उतावला नहीं होना है सेकिन पॉइंट है घर में भैट बोजन बनाते हर करम करते बाप की याद में रहना है बाप जो अविनाशी ज्यान रतन देते हैं उनसे अपनी जोली भर दूसरों को दान करना है वर्दान क्या है? साक्षी बन माया के खेल को मनोरंजन समझ कर देखने वाले मास्टर रचाईता भव साक्षी बन माया की खेल को मनुरंजन समझ कर देखने वाले मास्टर रचाईता भव माया कितने भी रंग दिखाए मैं माया पती हूँ माया रचना है मैं मास्टर रचाईता हूँ इस स्वृति से माया का खेल देखो खेल में हार नहीं खाओ साक्षी बनकर मनोरंजन समझ कर देखते चलो तो फर्स्ट नमबर में आ जाएंगे उनके लिए माया की कोई समस्या समस्या नहीं लगेगी कोई क्वेश्चन ही नहीं होगा सदा साक्षी और सदा बाप के साथ किस्मृति से विजयी बन चाएंगे स्लोगन है मन को शीतल, बुद्धी को रहम दिल और मुख को मीचा बनाओ ओम शान्ती और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी जरूर देखे झाल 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 झाल